हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं YouLikeElectronics। और दोस्तों, इससे पहले जो मैंने वीडियो डाला था ऑडियो पैनल के रिपेयर के बारे में, तो उस पर काफ़ी सारा कमेंट आया था कि मेरा पैनल में लाइट भी आता है, सॉन्ग भी प्ले होता है, बट यहाँ से जो आउटपुट होता है वो आउटपुट नहीं करता है, सिर्फ Humming देता है। ठीक है, तो इससे आउटपुट से रिलेटेड जितना प्रॉब्लम होगा वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और दोस्तों, ये वीडियो लंबा भी हो सकता है, तो आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि प्रॉब्लम कहाँ से शुरू होता है। तो पिछले वीडियो में मैंने बताया था दोस्तों कि अगर आपके कार्ड में सप्लाई नहीं आ रहा है, आईसी हीट हो रहा है, तो उसको किस प्रकार से रिपेयर करते हैं वो मैंने उस वीडियो में दिखाया है। वो अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसका आउटपुट प्रॉब्लम के बारे में आज बताने वाला हूँ। और दोस्तों, ज़्यादातर मार्केट में आपको यही Bluetooth मिलेगा और सब जगह यही फेमस आजकल Bluetooth Pannel है। ये आपको बहुत ही चीप प्राइस में आपको ये मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कनेक्शन जो है बहुत ही इसका सिंपल होता है। फिर भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि जहाँ पे के रेड क्लिप लगा हुआ है, यहाँ पे हमको सप्लाई देना होता है और इसके जस्ट बगल में ये वाइट वाला एक होता है, इसमें हमारा आउटपुट होता है जो कि हम किसी Amplifier के साथ कनेक्ट करते हैं। और जस्ट इसके बगल में दो तीन और इसमें ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं ये mic का है, बट यहाँ पे ये mic आपका काम नहीं करेगा क्योंकि इसका mic का प्रिंट दे दिया गया है। हो सकता है कि कंपनी अगर इस पर कंपोनेंट लगा दे और, और इसके साथ सॉफ्टवेयर का कुछ चेंजेस कर दे तो आपका mic काम कर देगा। हाँ, mic काम करता है, इसमें भी आता है mic वाला, तो उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लेना चाहते हैं तो उसको ले सकते हैं। ठीक है, मैं mic वाला का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जस्ट उसके बगल में तीन पिन आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ पे ये तीन पिन है, तो जैसे कि ऑडियो इनपुट होता है लेफ्ट राइट और ग्राउंड, तो इसको आप कहीं भी यूज करते हैं तो ऑडियो इनपुट के लिए ये यूज किया जाता है। जैसे कि ऑडियो इनपुट के लिए ऑक्स केबल का यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है three point five M M jack का, उसमें भी यहाँ पे ऑप्शन दिया गया रहता है तीन पिन इनपुट का। ठीक है, तो एक पिन जो होता है हमारा लेफ्ट का होता है, बीच वाला ग्राउंड होता है और दूसरा राइट होता है। लेफ्ट राइट और ग्राउंड, ये तीन पिन हमारा ऑडियो इनपुट का होता है। जब हम इसको ऑक्स मोड पर डालते हैं तो ये जो अगर चौवालीस चालीस में लगा हुआ है तो आर सी ए सॉकेट से कनेक्ट होता है। होम थिएटर में भी अगर लगा होता है तो आर सी ए सॉकेट से कनेक्ट होता है, जिससे आप टीवी या मोबाइल ऑक्स के पिन के जरिए चला सकते हैं। और जस्ट इसके बगल में यहाँ पे दिया गया है एक जी एन डी बारह वोल्ट लिखा हुआ है, बट ये ऐसे ही प्रिंट दिया, दिया गया है, इसका कोई काम नहीं है।
पाँच वोल्ट के लिए यहाँ पे आपको देना है। अगर आप इसमें बारह वोल्ट देंगे तो हो सकता है आपका ये कार्ड ख़राब भी हो सकता है, ठीक है। तो आप इस दोनों का यूज करें, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया और दूसरे वाले को भी मैं थोड़ा डिटेल्स में यहाँ पे दिखा रहा हूँ। तो दूसरे वाले में भी आपको इसी प्रकार से मिलेगा, चार पिन यहाँ पे जो कि ऑडियो आउटपुट यहाँ से करेगा और यहाँ पे आपको सप्लाई देना है और यहाँ पे ऑडियो इनपुट देना है, ठीक है। बाकी इसमें कोई एक्स्ट्रा इसमें है नहीं। तो यहाँ पे जो मैंने वायर लगाया हुआ है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में मैंने रिपेयर करना बताया था कि अगर आपके बोर्ड में light नहीं आता इस कार्ड में तो किस प्रकार से इसको रिपेयर करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे जंपर लगाया हुआ है और उस वीडियो में मैंने इसको रिपेयर करके दिखाया था, इसीलिए जंपर ये अभी तक इसमें लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हो गया। और दूसरे वाले को अगर देखते हैं तो यहाँ पे काफ़ी सारा सॉकेट बना हुआ है। तो इसमें जो आप देख सकते हैं जो दो पिन वाला सॉकेट है ये हमारा पावर सप्लाई का है, इसमें ऑडियो इनपुट है और यहाँ पे ऑडियो आउटपुट का है, ठीक है। ये तो हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आप जब कनेक्शन करते हैं किसी Amplifier में तो उसका आउटपुट नहीं हो पाता है, ठीक है। तो आउटपुट पहले आपको किस प्रकार से चेक करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको एक Amplifier के साथ प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ पहले। तो यहाँ पे मेरे पास एक Amplifier के साथ मैंने कनेक्ट कर रखा है और ज़्यादातर आपको जो इसमें कनेक्टर मिलता है कुछ इस प्रकार से मिलेगा, ठीक है। तो एक कनेक्टर में चार पिन हो, चार वायर होगा, जिसमें आपको एक एंटीना का होगा और बाकी दो लेफ्ट राइट और एक ग्राउंड का, इस चार वायर वाला होगा और एक में आपको तीन वायर वाला मिलेगा। तो मैंने दोनों वायर को इसलिए सोल्डिंग कर रखा है ताकि आपको दोनों तरीका से मैं समझा पाऊँ, ठीक है। तो ये मान लीजिए हो गया हमारा तीन पिन का ले लेते हैं, ठीक है। तो इसको मैं अभी अलग से सप्लाई देने वाला हूँ। तो मैं यहाँ से इसको सप्लाई इसमें दे दिया और उसके बाद यहाँ पे हमारा बीटी है। चलिए हम इसमें यूएसबी लगा लेते हैं। मैंने यहाँ पे यूएसबी लगा दिया और यहाँ पे सॉन्ग प्ले भी हो चुका है मेरा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे अब मैं यहाँ पे जो चार पिन वाला इसमें है, ठीक है, तो चार पिन वाला इसमें लगा हुआ है कनेक्टर। तो इसमें एक ऑप्शन एंटीना का है, बाकी तीन हमारा ऑडियो आउटपुट का है। तो चलिए हम इसमें लगा लेते हैं इसको यहाँ पे इस प्रकार से। तो यहाँ पे लगाने के बाद मैंने एक Amplifier के साथ इसको कनेक्ट कर रखा है, देख सकते हैं। और जो मेरा यहाँ पे स्पीकर है उसमें सिर्फ Humming आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पे ये आउटपुट नहीं दे पा रहा है, लेकिन यहाँ पे सॉन्ग प्ले है। मैं सॉन्ग को भी यहाँ पे चेंज करूँगा, फिर भी हमारा कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो आपको सबसे पहले अब चेक करना क्या है कि आपको इसका वॉल्यूम चेक करना है, ठीक है। कई बार क्या होता है कि आप यहाँ से वॉल्यूम इसका बढ़ाते हैं और वो ऑटोमेटिक घट जाता है किसी कारणवश, ठीक है। तो ऐसे प्रॉब्लम में दोस्तों सबसे पहले आपको क्या चेक करना है कि यहाँ जो आपको प्लस वाला ऑप्शन दिखता है जिससे नेक्स्ट और वॉल्यूम अप होता है, मतलब ज़्यादा होता है, उस बटन को आपको पुश करके रखना है, दबा कर रखना है, जिससे हमारा साउंड पता चल सके जो हमारा बिल्कुल बंद है कि चालू है। क्योंकि कई बार क्या होता है सिस्टम से हमारा बिल्कुल जीरो हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पहले पुश करके रखना है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या था कि हमारा जो यहाँ पे वॉल्यूम था बिल्कुल कम था, ठीक है, यहाँ पे पूरा जीरो था। अगर हम इसको सप्लाई कट करके फिर से इसमें सप्लाई देंगे तो फिर भी हमारा वो जीरो का जीरो रहेगा साउंड उसका, वो आउटपुट नहीं होगा, ठीक है। जिस प्रकार से यहाँ पे अभी चलेगा सॉन्ग, ये सॉन्ग यहाँ पे प्ले हो चुका है, बट यहाँ पे कोई साउंड नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सिस्टम से हमारा बिल्कुल जो वॉल्यूम है जीरो है। तो मैं यहाँ से इसको बढ़ा लूँगा, ठीक है। तो आपको इस तरीक़ा से बढ़ा लेना है, इस प्रकार से बढ़ा लेना है। उसके बाद ये हो गया पहला, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है कि कई बार क्या होता है कनेक्शन के दौरान यहाँ पे चार पिन इसमें होता है और तीन पिन वाला आपका कनेक्टर होता है, ठीक है। तो इसको हम इस प्रकार से लगा देते हैं, यहाँ पे इस प्रकार से लगा देते हैं, जिससे क्या होता है कि डुअल चैनल का जो हमारा Amplifier होता है तो उसमें प्रॉब्लम ये होता है कि एक चैनल से साउंड देता है और दूसरे चैनल से साउंड नहीं देता है। तो ऐसा क्यों होता है, तो यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ जो मैंने कनेक्टर लगाया है वो बिल्कुल गलत तरीका से मैंने कनेक्टर लगाया है, ठीक है। तो गलत तरीका कैसे हुआ, इसमें एक जो ऑप्शन होता है एंटीना का होता है, जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे एंटीना लिखा हुआ है नीचे, ये हमारा राइट है, बीच वाला ग्राउंड है, उसके ऊपर एल आउट है, मतलब ये तीनों पिन हमारा ऑडियो सिस्टम के लिए है, बाकी नीचे हमारा एंटीना के लिए। लेकिन इसमें गलती क्या करते हैं आप लोग, इस कनेक्टर को आप एंटीना वाले के साथ कनेक्ट करते हैं, ठीक है, इस एंटीना वाले के साथ। तो आप इसको देखिए कि हमारा जो तीन पिन है, जैसे कि एल यहाँ हुआ, बीच में ग्राउंड हुआ, राइट यहाँ हुआ, तीन पिन ऊपर वाला। तो ये जो कनेक्टर है आपके पास तीन पिन वाला ऐसा होगा, तो आपको ऊपर वाले में करना है, ठीक है, इस प्रकार से।
इस प्रकार से करने से क्या है दोस्तों कि जो नीचे वाला पिन है हमारा खाली रह गया, मतलब ये एंटीना वाला वायर खाली रह गया, जिससे हमें कोई फ़र्क पड़ता नहीं है, ठीक है, इस प्रकार से। तो अब हमारा क्या है कि इसको प्रॉपर हमारा दोनों चैनल में लेफ्ट के वायर से लेफ्ट को मिल रहा है और राइट के वायर से राइट को सिग्नल मिल रहा है। तो इससे क्या है कि हमारा जो दोनों स्पीकर है, दोनों स्पीकर में हमारा साउंड आ रहा है, ठीक है। और इससे पहले क्या था कि जैसे हम इसको नीचे वाले में लगाते थे इस प्रकार से, तो हालांकि इसमें भी साउंड देगा, उसमें क्या हुआ कि एक ही चैनल से साउंड देगा, इसमें नहीं दे रहा है अभी, ठीक है, देख सकते हैं इसी में दे रहा है, इसमें नहीं दे रहा है, ठीक है। तो ऐसा प्रॉब्लम आपको देखने को भी मिल सकता है, तो आप ये भी ध्यान रखें कि आपको लेफ्ट राइट और ग्राउंड को देखते हुए यहाँ पे लगाना है, यहाँ पे, ठीक है। और मैंने सही लगाया तो दोनों में हमारा सॉन्ग प्ले हो चुका है, ठीक है। ये आपको देखना है। उसके बाद आपको क्या देखना है कि ज़्यादातर आपको, आपको इस प्रकार का वायर मिलेगा, ठीक है, इस प्रकार का। तो आपको करना क्या है कि जैसे कि यहाँ पे जो ये मॉड्यूल होता है उसमें आप वायर लगाते हैं तो कई बार क्या होता है, जैक इसमें उल्टा लगा होता है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दूसरे में पहले दिखाता हूँ, फिर आपको कुछ समझ में आएगा। चलिए, ये नए वाला मॉड्यूल है, तो इसमें जो ऑडियो और एंटीना का वायर है एक ही कनेक्टर में दे दिया गया है। इसको हम यहाँ पे लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने लगा दिया और यहाँ पे चार ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। तो पहला वाला ऑप्शन में एंटीना का है ये वाला, जिसके नीचे में ए एन टी लिखा हुआ है, ठीक है, ये तो सही है। बाकी नीचे वाला में आर आउट और ए ग्राउंड और एल आउट, ठीक है। तो ये हमारा कनेक्टर यहाँ पे बिल्कुल सही लगा हुआ है, सीधा कंडीशन में। तो यहाँ पे हमारा जो एंटीना का वायर है वो सही आ, पिन पे लगा हुआ है, जैसा कि ये पहला वाला पिन है तो इसमें ये लगा हुआ है। बाकी नीचे जो ये तीन पिन है, ये वाला एक दो तीन यहाँ पे, उसके लिए यहाँ पे तीन बार आउटपुट करता है, ठीक है। तो ये कनेक्टर हमारा बिल्कुल यहाँ पे सही लगा हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए, ये कुछ आ, अलग टाइप के जो पैनल है उसमें मैं आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हैं। तो इसमें जो कनेक्टर लगा हुआ है मैं इसको लगाता हूँ, देख सकते हैं। ये आउट वाला ऑप्शन यहाँ पे है, एल आउट, बीच वाला ग्राउंड और आर आउट, ठीक है। ये आप आपका आउटपुट वाला ऑप्शन है और ये एफएम का है, तो इसमें भी चार पिन है। तो हम इस कनेक्टर को इसमें लगाते हैं तो इसमें अब देखिएगा क्या होता है इसके साथ। देखिए मैंने यहाँ पे लगा दिया, तो ये रेड वाला वायर को क्या होना चाहिए, एंटीना का होना चाहिए, ठीक है। और बाकी हमारा ये लेफ्ट, बीच वाला ग्राउंड और राइट होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सॉकेट उल्टा होने के कारण जहाँ पे रेड वाला वायर हमारा उसके जगह पे हमारा एल आउट निकल रहा है। इसको तो हम कनेक्ट नहीं करते, ये तो एंटीना का है, आप छोड़ दोगे, ठीक है। यहाँ पे इसको एंटीना समझ कर छोड़ दोगे, लेकिन आपका यहाँ पे एल चैनल जो होता है लेफ़्ट चैनल वो छूट गया। उसके बाद क्या है, ग्राउंड वाला है, तो ग्राउंड वाले के साथ क्या आप समझोगे, किसी मेन चैनल में आप दे दोगे, ठीक है। और जो हमारा आर आउट है, जो हमारा राइट चैनल है, उसको हम ग्राउंड में दे देंगे, क्योंकि यहाँ पे ये हम इसको ग्राउंड मान के चलेंगे। और जो एंटीना का वायर वाला है उसको हम राइट वाले में दे देंगे। तो यहाँ पे गलत कनेक्शन हो गया, ठीक है। तो ये सॉकेट उल्टा होने के कारण यहाँ पे दोस्तों हमारा कनेक्टर गलत होता है, उसके वजह से आपके आउटपुट प्रॉब्लम होता है, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको बता दिया इतने अच्छे तरीके से। यहाँ पे सिर्फ ये उल्टा जैक लगा हुआ है, ठीक है, देख सकते हैं। इस जैक को कुछ इस प्रकार से होना चाहिए, इस प्रकार से। यहाँ पे अगर इस प्रकार से लगाते हैं तो देख सकते हैं एफएम के सामने हमारा रेड वाला वायर आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। एफएम के सामने हमारा रेड वाला वायर आ रहा है, बाकी ये तीन वायर जो हमारा एल आउट, आर आउट और जी एन डी में आता है, ठीक है, इस प्रकार से। लेकिन यहाँ पे क्या है, इसको उल्टा तरीका से यहाँ पे कनेक्टर कंपनी ने लगा दिया है, इसीलिए आपका जो कनेक्शन है गलत हो जाता है, ठीक है। आपको इसका भी ध्यान रखना होगा ज़्यादातर कि आपका जो एंटीना का वायर है वो कहाँ जाता है और लेफ्ट राइट का वायर कहाँ जाता है। ये 90% प्रॉब्लम इसी के कारण होता है। मैंने बहुत सारा Amplifier रिपेयर किया है, उसमें ज़्यादातर जो साउंड सिस्टम से जो प्रॉब्लम होता है कि साउंड नहीं देता है पैनल से, तो मैंने यही प्रॉब्लम देखा है कि या तो इस कनेक्टर को गलत तरीक़ा से लगा दिया जाता है, या तो ये एंटीना वाला जो जैक होता है हमारा उल्टा लगाता है, ठीक है। तो आपको इसको देख कर लगाना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे इसके साथ लगाता हूँ, ये वायर रहा और ये मेरा कनेक्टर रहा, तो इसको मैंने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। तो आप समझोगे कि ये वाला मेरा एंटीना है और ये हमारा लेफ्ट राइट और ग्राउंड का ये आउटपुट है। अगर हमको इस साइड से देखते हैं तो देखिए जो हमारा एंटीना वाला जगह है वहाँ पे एल आउट लिखा हुआ है, और जहाँ पे ग्राउंड है वहाँ पे इसका ये वायर आता है ऑडियो सिग्नल का, और जहाँ पे एंटीना वाला वायर है वहाँ पे हम इसको ऑडियो इनपुट में कनेक्ट कर देंगे। तो जहाँ पे हमारा ऑडियो मिल ही नहीं रहा तो वहाँ पे ऑडियो आउटपुट होगा कहाँ से, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है दोस्तों कि सिंपली आपको कुछ करना नहीं है, आपको ध्यान रखना है कि हमारा जो वायर है सही दिशा में जाता है कि नहीं। तो दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है कि सॉकेट को आपको इस प्रकार से निकाल लेना है यहाँ पे, और इसको पलट कर लगा देना है यहाँ पे, यहाँ पे पलट कर लगा देना है। पलट के लगाने के बाद दोस्तों अगर हम इस सॉकेट को लगाते हैं, इस वायर को सॉकेट में, तो देखिए यहाँ पे जो हमारा नीचे है एंटीना वाला के पिन पे एंटीना का वायर चला गया, लेफ्ट वाले के साथ लेफ्ट के साथ चला गया, और ग्राउंड के वाला ग्राउंड वाला का बीच वाला हो गया, और लेफ्ट वाला का ऊपर वाला हो गया। तो ये सही हमारा कनेक्शन अब होगा, इससे पहले वो गलत था, ठीक है। तो आप इसको देखते हुए भी कनेक्शन करें तो 95 परसेंट दोस्तों चांस यहीं से रहता है। और बहुत लोग ऐसे करते हैं कि यहाँ पे जो इसका आउटपुट के स्टेज पे जो यहाँ पे पीएफ लगाते हैं वो ख़राब हो जाता है, इसको चेंज करो, ऐसा कुछ नहीं होता है, ये इतना जल्दी ख़राब होता नहीं है, ठीक है। ये कोई सप्लाई वाला यहाँ पे ये फंक्शन यहाँ पे नहीं है कि वो जल जाएगा या ख़राब हो जाएगा, यहाँ पे सिर्फ इसको फ़िल्टर करने के लिए कैपेसिटर लगा होता है, तो इतना जल्दी ये ख़राब होता नहीं। मैंने काफ़ी सारे चैनल में देखा है कि यहाँ पे बोलते हैं ये ख़राब हो गया, वो ख़राब हो गया, ठीक है, तो ऐसा कुछ होता नहीं। तो मैंने आपको पहला बताया कि आपको साउंड चेक करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे जैक को चेक करना है कि आपका तीन वायर वाला है यहाँ पे जैक, तो आपको सही जगह पे लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है वो आपको देखना है। कई बार क्या होता है कि एंटीना वाले के साथ इसको कनेक्ट कर देते हैं यहाँ पे इस प्रकार से, और यहाँ पे एंटीना वाला वायर आउटपुट तो करेगा नहीं, तो इसमें सिग्नल आपका एक ही चैनल से आउटपुट करेगा, ठीक है। यहाँ पे हो गया। तो यहाँ पे तो दोस्तों आउटपुट वाला जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। अगर आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से वो कनेक्टर को यूज करना है, तो यहाँ पे आउटपुट जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो सॉल्व हो गया है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे बहुत ही ऐसे कम प्रॉब्लम होते हैं जिसका आउटपुट वाला जो होता है यहाँ पे ख़राब होता है, ठीक है। लगभग पाँच ही परसेंट मान के चलिए कि इसका जो आउटपुट जो होता है यहाँ से ख़राब हो जाता है, बाकी नाइन्टी फाइव परसेंट ही बिल्कुल सही रहता है। बस कनेक्शन का वो फ़र्क होता है जिससे कनेक्शन आप गलत कर बैठते हैं, ठीक है। तो आप जब भी कनेक्टर इसमें पहले लगा कर देखें कि जो कनेक्टर का वायर है हमारा सही जगह पे जा रहा है कि नहीं जा रहा है, ठीक है। तो एंटीना का कहाँ जाता है, लेफ्ट राइट का कहाँ जाता है और ग्राउंड का कहाँ जाता है वो आप देख लीजिए, उसके बाद कनेक्शन कीजिए, ठीक है। तो इस प्रकार से जो आप कनेक्शन करेंगे तो आपका जो हंड्रेड परसेंट साउंड प्रॉब्लम वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो देखकर आपको ये समझ में तो आ गया होगा कि इसका जो आउटपुट प्रॉब्लम है किस प्रकार से आप ठीक कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।